तो यार हेलो दोस्तों सवागत है आप लोग का spin tire के part 9 के अंधर तो यार बिनादेरी के चलो start करते हैं पिछले पार्ट के अंदर हमने watch hour clocking वाश टावर स्नोर और यहां से एक रास्ता जाता है, यहां पर एक पूल है, तो मुझे लगता है यह वाला जो रास्ता है, जिस सीधा यह वाली क्लॉकिंग के पास चलेगा, तो मैं ऐसा करता हूँ, सीधा इस रास्ते से कनेक्ट होता हूँ किसी तरह से, तो यह अपना ट्रक, जो हमने पिछली पार्ट से यूज कर रहे हैं यह लोग, हम लोग, डिफ लॉक ओन, बहुत बढ़ी है, इसको पहले थोड़ा सा आगे करते हैं, उसके बाद पीशे, और मैं सो चलो रिवर के अंदर से चलता हूँ, रिवर नहीं, यह लेक सा है, यह लेक भी नहीं कह सकते हैं, इसको लेक तो बड़े होते हैं न, यह नाला सा है, कुछ भी कह रहो, थोड़ी सी जगह जहां पर पानी खड़ा है, तो चलो इस में से निकल गया यह, अभी all wheel off कर देता हूँ, तो कि हमारे पास जो fuel है, वो 50%, 60% ही पड़ा है, और यह पहुंच गे हम लोग रोड के पास, अभी देखते ह हैं हमें किसी तरह से, तो इसी साइट चलते हैं, राइट साइट, और यह धस्त क्यों रहा है, पाफ़ूल ट्रक है न, यह तो फिर भी, ओके पानी है यहाँ पे, पानी की वेसे दिक्कत होती है इसमें, ओके हमें फाइनली रास्ता मिल गया, अगर रास्ता मिल जाए तो इजी हो जाता है काम, और यहां से राइट जाना है यह लेफ्ट, एक बार देखना पड़ेगा मैप, ओके मैप में तो सब कुछ काला आ रहा है, तो हम देखनी पाएंगे कि हमें कहां जाना है, तो थोड़ पर फिर के मझे लगता है, कलॉकिंग के पास पहुंच सकता है, तो ऐसा करता है लेफ्ट लेते हैं, ओके तो पका रास्ता आ चुका है, ओल विल कर देते हैं, ओन्स्ते ने, है बार फिर। यार, इतनी मड बहुत ज़ादा मडड है याмотр एक्चुली ये मेन रास्ता है मेन रास्ते पर मडड नहीं होगी तो कहा और होगी यहां से ले लेते हैं, राइट तो कि कलॉकिंग राईट के तरफ है यह तो मुझे लगता है सीधा जाएगा रास्ता क्लॉकिंग के पास बाकी आगे जाके देखते हैं तो यह जो क्लॉकिंग होती है वो थोड़ी सी शिपी हुई होती है पेड़ों के पीशे ओके हमारा ट्रक डैमेज लेते हुए आगे बढ़ रहा है 127 का डैमेज ले लिया इसने वो भी अभी बहुत जल्दी ले लिया इसने डैमेज इसके अंदर स्नोर अंदर से भी जादा डैमेज होता है मड रनर पे भी इतना डैमेज नहीं होता है जितना यार स्मीन टायर्ज में होता है डैमेज बहुत डैमेज होता है ट्रक बट इसका ये मतलब नहीं है कि इसके ट्रक जो है वो वीक है पावर्फुल बहुत है पावर में कोई कामी नहीं है और आगे क्या है ये आगे मुझे लगता है गैरेज है एक तरह का एक बार मैप देख लेता हूँ एकदम यहाँ पर गैरेज देने की क्या जोह थी पहले से ये गैरेज है अपने पास और यहाँ से हमें लेफ्ट जाना है किसी तरह से मुझे लगता है आगे तो कोई रोड वगरा है हम लोग रोड से कनेक्ट हो गए ओके आगे रोड है वैसे तो अच्छी बात है रोड मिल गी बट रोड क्लॉकिंग की तरफ नहीं जा रही और यह रोड है कहां पर यह तो हम बापस जा रहे है ना गैरेज की तरफ यह तो हम गलत रास्ते पर पड़ गए हमें पीशे जाना है थोड़ा बलत दूसरी साइड जाना है हमें तो ऐसा करता हूँ यहां से कोई रास्ता ओके यह रहा खूफिया रास्ता है यहां पर पतला सा इसको फॉलो करता हूँ क्या पता मिल जाए क्लॉकिंग यह वाली क्लॉकिंग यार सबसे जादा हाड है यह वाली मिलती निया, ओक्ए यहां पे तो मैं पहले आ चुका हूं, हम लोग भटक रहे हैं थोड़ा या, ऐसा करता हूं यहां से, वोर एक लोकिंग यार मिलगी, फाइनली, मिलगी लोकिंग, यहां पे यार यह वाली लोकिंग बहुत जादा टफ थी, यह नी मिल रही थी यह असानी से, फाइनली मिलगी लोकिंग हमें, अब यहां पे इसे रवील करके देखते है कि कौन कौन से रास्ते हैं यहां पे, चल भाई चड़ जा ट्रक क्यों फस रहा है अब, थोड़ी सी दूर है लोकिंग, ओके मुझे लगता है विंच वगरा लगानी पड़ेगी, तो बहुत जादा असान है यह अग लोग लोग विकार में नीचे से घूमके आए, यहां से रोड के बहुत जादा पास है यह अग लोगेर सोगव Image from which the यह लगता है कि हम लोग जिस रास्ते से आये ना यहां से हमें बापस जाना पड़ेगा जा फिर यह वाले गैरेश की तरफ से जाना पड़ेगा मैं अभी ऐसा करते हैं कि यह वाली क्लॉक्टिंग ढूनने से पहले हम इधर से शुरू करते हैं यह वाले जो ट्रक है इससे हम यह वाली जो गाड़ी है न यहाँ पे एक लास गाड़ी इसको अनलॉक कर लेते हैं पहले ताकि हमारी जो स्काउटिंग है वो इजी हो जाए मुझे पता नहीं यह कौन सी गाड़ी है देखा जाएगा बाद में पहले इसको अनलॉक करते हैं उसके बाद गैरेज में रिकाव तो ऐसे करते है पहले ये वाली गाड़ी डिसकवर अ करते है कौन सी गाड़ी है मुझे तो रखते है विसलिए जीप हो गी बट फिर भी जिस और नौलेज्य नाम याद नाम याद मिझे मढड रनर के याद स्नोर्रनर के भी यादथ है और दूसरी बार ट्रक बॉट डैमेज रहे बट इसके पीछे कॉंटेनर लगा हुआ है हम लोग डैमेज रिपेर कर सकते हैं न हाँ डैमेज रिपेर हो चुका है तो ऐसा करता है रिकावर जरूरी करना है हम सीधा चलते हैं रिकावर करने के अभी कोई जरूरत नहीं है हम दिखा है नहीं कि पीशे रपेयर पॉइंट्स पड़े हैं अपने पास बहुत सारे भूवी और यहां पर मुझे लगता है शॉटकाट लेना पड़ेगा ने शॉटकाट क्या लेना यहां पर रास्ता है तो है डैमेज दवारा मिल गया बट कोई बात नहीं पीशे है रपेयर है यह देखो यहां पर डैमेज होगा ट्रक ओके निकल गए देखे तो कौन सी गाड़ी है ओके जीप है नॉर्मल जो जीप होती है न वो ही है यह कुछ खास नहीं है तो मैं सोच रहा हूँ कि जीप को देख लेता हूँ अगर यह डैमेज हुई फिर से यहीं पर शोड दें है इसमें तो हम लोग जीप को क्या करें जीप से स्काउटिंग करें जा फिर उस ट्रक से अभी लाइज स्ट्रीम भी नहीं चल रही नहीं तो मैं आप लोगों को से पूछ लेता कि कौन से वाइकल से करनी है तो मैं सुक्च रहा है जीप बहुत जादा वीक हो जाएगी तो तो मैं सब्सक्राइब यह ट्रक को हम यूज करेंगे इतना ही शुकर है हमने यह मतलब जीप को अनलॉक कर लिया तो ऐसा करता हूँ यह वाली जीप को न मैं अपने गैरेज में शोड़ जाता हूँ गैरेज में रिकवर कर लेता हूं इसको यह अपना गैरेज यहां पे वास्ते से जाएंगे ताकि हमारा जो फ्यूल है वो कम खर्चो यहां पे हमारा जो गैरेज हो तो अल्लॉग नहीं हुआ बट यहां पे ट्रक खड़ा है जसके अंदर फ्यूल टैंक लगा हुआ है तो एजी रहेगा हमें फ्यूल मिल जाएगा बहुत सारा तो चलो बिना ट ओके डैमेजी डैमेज बहुत सारा डैमेज मिल गया एक्चली मुझे यहां से धेरे निकालने चाहिए थे ट्रक तो कि उबढ़ खावड है ना बंपर वगएरा नीचे से जो चैसी होती वो सारी तूट जाती है यहां से राइट मुड़ना है हमें एक सेगंड दस्कूर आए यह ट्रक पत्थर है ना पत्थर हो की वैज़े से ना ग्रीप नहीं मिल तरी ट्रक को तो ऐसा करता हूं विंच लगा ले तो यहीं पे बट विंच के लिए कोई पॉइंट ही नहीं है यहां पे इसको अपने आ लेते हैं अभी हमारे पास 500 पॉइंट ही बचे है रिपेर के तो हमें धोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा तो कि यह ट्रक होता है ना उसकी प्रफॉर्मेंस कम हो जाती है ट्रक को न्यू कंडिशन में ही रखना चाहिए और यह यहां पे आउट अफ कंट्रोल क्यों हो रहा है ओके इसके वील दूसरे है ना यार ओफ रोड वाले हाईवे वील्स नहीं है अगर मैं हाईवे लगा दूँ फिर तो यह राम से ग्रिप पकड़के जाएगा ओके थोड़ा स्लोई कर लेता हूँ आउट अफ कंट्रोल जादे ही हो रहा है अभी तो फिलाल लिए हमें यह रोड को फॉलो करना है तो हम लोग जल्दी पहुंच जाएंगे ओके यहां से हमें धीरे धीरे से चलना होगा तो कि पिछली बार हमने यहां पे थोड़ी स्पीड पगड़ ली थी तो दिक्कत होगी थी हम लोग नीचे जाके गिरे थे अभी मैं यह सूच रहा हूँ ओके अभी 100 का डैमिज ले लिया इसने यहां पे यार बंपर्स की डिसकवर होगी अगर एक हाधी रहा भी गी तो अगले पार्ट के अंदर हम उसे डिसकवर करेंगे और साथ में गैरेज ट्रेलर भी लेके जाना है बटे यार मेरी तो खालत खराब हो रही है तो देख रहे हो कैसे यहां पे मोड है एक तो यार चड़ाई है चड़ाई की व बार बार भगा लेता हूं यहां से ट्रक डैमेज हो जाता है अभी 200 पॉइंट रहे अभी हमारे पास 500 पॉइंट थे अभी 200 रहे बस तो ऐसा करता हूं यहां पर धीरे धीरे लेके चलता हूं भगाना नहीं है जरसा भी मुझे लगा रोड है भगाते रहेंगे यह देखो बिना बाद का डैमेज ले रहा है यहां पर छोटा सा खड़ा था उसकी वैसे इस ने 39 का डैमेज ले लिया तो यह थोड़ी दिक्कत वाली बात है ओके ध्यान से मोड़ना पड़ेगा यहां से ऐसा करता हूं डिफ लॉक अन कर लेता हूं तो कि यहां पर कीचड़ है थोड़ा सा और ये ट्रकी नहीं इतनी इच्छी से मुड़ रहा तो यार कंटेनर कैसे मुड़गा यहां से बट उसको मुड़ना भी एक तरह का चैलेंज रहेगा बट हम बेवकूफी वाले चैलेंज नहीं लेने वाले हम लोग इजी वे में खेलेंगे सेव खेलेंगे थोड़ा और यह क्या कर रहा है ट्रक मैंने तो रेस भी नी दी फिर भी वह आटओ अफ कंट्रोल हो रहा है जो औरिंज ट्रक है ना वह नहीं यार आटओ कंट्रोल हुता हुँ थे हाइवे के लिए बनाया है यह हो जाता है फुल ली ओफ रोड ट्रक करने इसकी इसकी वैसे ऐसा करता हूं इसको ना मैं मैनुवल में डाल देता हूं वो सही रहेगा इससे यह थोड़ा दीरे चलेगा अभी हमें स्पीड नहीं चाहिए देख लो इतना धीरी है ट्रक तब भी डैमेज ले गया डैमेज की बहुत बड़ी प्राइबम है इस गेम के अंदर बिना बात का डैमेज अगर ऐसे डैमेज लेना तो यार ओफ रूट ट्रक का फायदा ही क्या नुकसान ही है ऐसा करता हूं अब आटोमेटिक में लगा देता हूं अब वो रास्ता खतम हो चुका है अब यहां पर थोड़ा सा भखा सकते हैं लोग ओके चड़ाई आगी ऐसा करता हूं डिफ्लोक आउन कर लेता हूं और वील नहीं करूंगा जा और वील भी करी लेता हूं तो कि हमारे पास इतना फ्यूल है कि हम कंटेनर के पास पहुंच सकें दूसरे ट्रक के पास तो और यह प्रोसेस है वो थोड़ी फास्ट हो सके वैसे भी इसकी माइलिज तो अच्छी है अगर यह वाला गैरे जलना कोज़े न तो हमारी बहुत सारी प्लोग प्रोग्लम सॉल्व हो जाएगी तो कि यह वाला गैरे एक दम बीच में है यहां पर हम अपने जो ट्रक है उसको र पर्ट के अंदर हम गैरेज अलोग कर सकेंगे ओके फाइनली पहुंच गे हम लोग और वो रहा अपना ट्रक आगे और यार यह आटोमेटिक में फर्स्ट गेर में क्यों लगा हुआ है यह सेगेंड थर्ड क्यों नहीं लगा रहा ओके अभी लगा अब तो सीधा फॉर्स लगाएगा मुझे लगता है थर्ड तो लग चुका है हाँ फॉर्स लग गया वह अपना और इंज ट्रक यह मुझे लगता है फ्यूल के लिए ही बनाए है और यह वाले ट्रक के पास फ्यूल भी और पेयर पॉइंट भी इसको ले लेता हूँ यार चेंज ट्रक यह बल्यू ट्रक और इसके अंदर 600 रपेयर पॉइंट है बहुत बढ़िया और साथ में फ्यूल कितना है 400 लिटर का फ्यूल बहुत ज़्यादा है अब चेंज करता हूं ट्रक इसमें बहुत बढ़िया अब यह फुली प्रपेयर हो गया मतलब फुली रिपे सब्सक्राइब बढ़िया अब जहां तक हो सके हम लोग रोड को ही फॉल्व करेंगे तो जब हम रोड शोड़ते हैं न तब ही बंगा पड़ता है और क्लॉकिंग रोड के पास ही होती है एक तरह से बस थोड़ी सी शिपी हुई होती है ओके रोड तो यहां पर यूटरन ले रहा है तो मैं सुच रहा हूँ इस रास्ते से चलते है क्योंकि यह रास्ता थोड़ा सा बड़ा सा लग रहा है वो शूटे हैं रास्ते तो बड़े रास्ते को फॉलो करेंगे हम लोग बट एक सेकंड एक सेकंड यह रास्ता यह उपर से जाएगा भूम के तो यह रास्ता मुझे लगता नहीं कि यह रास्ता सही है तो कि इसकी डुरेकशन ठोड़ी गलत है यह साइड जा रहा है राइट साइड हमें लेफ्ट साइड जाना है तो आगे वाले यह शोटे रास्ते हैं को देखते हैं और यह मैं क्या देख रहा हूं यहां पर अंधेरा क्यों हो रहा है ऐसा करता हूं सबसे पहले ट्रक चेंज कर लेता हूं इसमें और अब इस नाइट को मैं स्किप कर देता हूं थोड़ा सा ओके नाइट हो चुकी एक सेकिन यहां पर करता हूँ ना मैं मॉर्निंग पर हाँ अब ठीक है अभी दिन हो गया ओके जर्नी को दोबारा करते हैं स्टार्ट स्टार्ट हो जंजन बहुत बढ़िया चलो भई उस रास्ते जाना है हमें इस बार यह वाले हाला कि यह थोड़ा ड्रावना लग रहा है तो कि मुझे नहीं पता ही आगे कहां तक जाएगा बट फिर भी फॉलो करना बढ़ेगा और डैमेज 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 आगे यह शूटे शूटे रास्ते है यह शूटो रास्ते से मुझे नफ रहता है यह अब ट्रक फजाते है यह दखो आगे पेड़ा भी ओके मैंने गलत जगा से निकाल दिया ट्रक ऐसा करता हूं यह थमनेल अच्छा है और टायर देखो कैसे घूम रहे हैं थमनेल तो मिल गया चलो आज की वीडियो के लिए बट किस तरह से एंगल मतलब एंगल देख रहे हो कैसे यह गिरा है उपर से और इसके टायर कैसे फ्रीली मूव हो रहे हैं फिजिक्स देख रहे हो दो हिया चौदा की गेम है फिर वी फिजिक्स अलगी लेवल पे है इसके ओके हम लोग सई ड्रेक्शन बे जा रहे है मुझे लगता है बट आगे कुछ दिख क्यों नहीं रहा ओके यह नहीं रहा रोड रोड मिल गी फाइनली और कितनी पास पहुंचे हम लोग बहुत पास है बहुत ज़्यादा पास है बस हम लोग पहुंचने वाले हैं बट यह रोड ओके लेफ्ट को मुड़ गी यह वाली रोड अच्छी बात है न्यू मैप डिसकॉवर करने में अलगी मेज़ा आता है ओके वो रही भाई क्लॉकिंग बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया यहां से मुड़ना है लेफ्ट नहीं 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 कहां चड़ रहा है यह रास्ता तो ड्रेक्टली मतलब जा रहा है क्लॉकिंग की तरफ जो क्लॉकिंग सबसे ज़्यादा हाड लगते है न वो एक्चुली में सबसे ज़्यादा इजी है इस गेम के अंदर मतलब रास्ते के उपर clocking कमी होती है और इस वाली clocking के लिए हम बहुत अड़फे है यह unlock होगी clocking मुझे लगता है इस पार्ट के हंदर हम लोग कर देंगे clocking reveal तो कि पहली clocking reveal करने में मुश्किल होती है बाद में समझ आ जाती है कि map किस तरह से बना हुआ है उसके बाद easy हो जाता है थोड़ा और यहां से मुझे लगता है हमें ओके एकदम blackout है दिखी नहीं रहा अभी जो हमने clocking reveal की उसका कोई फायदा नहीं हो तो कि हमें उपर से यह थोड़ा सा पार्ट दिखा है और कुछ नहीं दिखा हमें तो ऐसा कहता हूँ किसी तरह से इस वाली रोड से जुड़ता हूँ फिर उसके बाद इस साइड जाते हुए लंबर मिल के आगे से मैं नीचे की तरफ जाऊँगा फिर यहां पर मुझे लगता है इस साइड जाएगा रास्ता तो चलो रोड को ढूंडते हैं सबसे पहले अभी हमें मुझे लगता है ओके सीधा जाना है हमें सीधी हमें रोड मिल जाएगी और यह ट्रक की क्या हालत खराब हो चुकी है निकल क्यों नहीं रहा मुझे लगता है मुझे रिवर्स जाना बढ़ेगा तो कि इस रोड से ही तो मैं आया हूँ जा फिर नहीं सही है सीधा ही जाना है और यार यह ट्रक क्यों फसर है अभी मोस्ट पावर्फूल ट्रक होने के बावजूद भी विंच लगाता हूँ एक्चुली यह पेड़ की जड़े है ना यह दिमाग खराब करती है और एक सेकंड एक सेकंड बलटने वाला थे तो इस साइड लगाता हूँ इंच पेड़ों की जड़े हैं ना यह बहुत काम खराब करती है टायर इसमें ऐसे फसते हैं कि पूछे भी मत मड से जादा डर मुझे इनसे लगता है अब और यहां से लेफ्ट और राइट राइट चलते हैं राइट में रास्ता दिख रहा है एक तरह का अभी यहां से राइट लेना पड़ेगा बट धलान बहुत जादा है मैं सूच रहा हूँ विंच लगा देता हूँ ताकि हमारा जो ट्रक है वो बस पल्टे ना फस जाए पल्टे ना बस विंच लगा के सही किया हम लोगों ने तुकि यह देखो एक सेकेंड फस राइट राइट रखिये तो और पलटने भी वाला है ऐसा करता हूँ विंच लगाता हूँ बहुत बड़ी अलगी विंच अभी ये निकालेगी ट्रक को अगर इस गेम के अंदर विंच नाना होती फिर तो बहुत जादा दिक्कतवारी बात थी और यार ये क्या हो रहा है देख रहे हो हाल इसका भी थमनेल ले ले लेता हूँ स्क्रीशोट ले लेता हूँ अच्छा निकल गट रख को के फिलाल के लिए थे हमें सीधा जाना है बस में रोड़ से कनेक्ट होना है हमें और हम लुग मुझे लगता है हाँ हो चुके हैं बहुत बड़ी है यार में रोड मिल गिये में यही में रोड है और ये ले लो डैमेज 131 डैमेज बहुत बढ़िया ओके कीचड़ आ गया ओल वी लॉन डिफलोकॉन बहुत बढ़िया और इस साइड ये क्या रिवा रह ले ये कहा पता नी और कीचड़ में क्या पर्फोर्मेंस है इसकी बहुत बढ़िया में दिक्कत कहां आती है पेड़ो की जड़ो पे वहाँ पे हिंज आता है ट्रक मट के अंदर तो कोई प्रॉग्रम नहीं इसे ये देखो कैसे निकल रहा है ये मैं आपको आगे से दिखाता हूँ इसके टायर एकदम धसे हुए है दिख तक मुश्किल से रहे हैं पीशे बाले फिर भी निकल रहा है ट्रक इसली और इन ही रास्तों से हमें लंबर भी लेके जानी है वुड भी लेके जानी है तो वो पता नहीं यार कैसे लेके जाएंगे हम लोग तो कि इतने ज़्यादा पावरफुल ट्रक है ही नहीं इस गेम के अंदर स्मॉल कैटगरी के मिले है यह सबसे पावरफुल है इस टेम इस गेम का ट्रक तो उसके इसाब से 8x8 मुझे लगता नहीं कि मिलेगा इस गेम के अंदर जो कि दिक्कत की बात है यहाँ पे चाहिए हमें पावरफुल ट्रक ओके मुझे लगता है हम लोग लंबर मिल के पास ही है और यह 200 का डैमेज 300 का डैमेज 400 का डैमेज हो गया वो रही लंबर मिल बहुत बढ़ी हमें पता चल गए कि यहाँ पे लंबर मिल अभी यही से हम लोग भूड अठाएंगे अगली बार अगली बार नहीं मतलब आगे वाले आने वाले पार्ट्स के अंदर वो रही लंबर मिल लकडे पड़ी हुई है बाहरी और यहाँ से हमें लेफ्ट मुनदा है सबसे पहले डैमेज रपेयर कर लेता हूँ और हमारे 400 डैमेज हुआ है और 200 पॉइंट है अपने पास तो इसका मतलब 200 का डैमेज हमें लेके घूना पड़ेगा अपने साथ तो इस बार धीरे धीरे चलेंगे डैमेज नहीं चाहिए हमें अगर थोड़ा सा भी डैमेज होया है तो ट्रक खतम मैं दबारा रिकवर करना पड़ेगा ट्रक जो मैं नहीं चाहता इससे अच्छा धीरे धीरे चलते हैं ओके धीरे धीरे भाई जा स्पीड मत पगड़ जब कहूं वहीं पगड़ना स्पीड वैसे नहीं एक्चुली एकदम से बड़ा गेर लग जाता है जब जो सर्फिस है वो हाड आ जाती न तो एकदम से बड़ा गेर लग जाता है और यह भागने लग पड़ता है वैसे छोटा ही गेर रहता है इसमें ओके यहां से हमें लेफ्ट मुड़ना है मट यहां पर तो रास्ता है नहीं है कुई मुझे लगता है आगे से जाना पड़ेगा मुझे हाँ आगे से जाना पड़ेगा अब सीधा हमें कलॉकिंग के पास ही जाना है तो यहां पर एक रास्ता है इसको फॉलो करके देख लेंगे अभी फिलहाल के लिए आगे चलते है और पता तुछ नहीं कैसा अलाका है यह अभी तक हमने सिर्फ एक का डैमिज लिया है जो कि बड़िया बात है अगर हम धीरे चलाते रहे तो डैमिज हो गाई नहीं ओके यहीं से मुड़ना है हमें कहीं से कहां हैं आगे है थोड़ा एक तो पता नहीं चलता है यार मैप के अंदर और यहां पर पत्थर भी बहुत है मदब डैमिज मिलने के चांस हंडर परसेंट ओके पल्टना मत पल्टना मत टेड़ा हो चुका है ट्रक पूरा मैं दिखाता हूँ आप लोग को यह देखो टेड़ा हो ट्रक है और यहां से मुड़ना है हमें खीक है नहीं आगे से और वहां पर क्या है यार वो लकड़ी क्या पड़ी हुई है यहां पर ख्या क्या एक और लंबर मिल देखना पड़ेगा जाके चल निकल जा ओके निकल गया मा लेता यह बात ट्रक बाकी ट्रक नहीं मानते बात ओके फाइनली पहुंच गए यहां पर क्या है यह पहली बार देख रहा हूं कि यहां पर लंबर मिल दिखा नहीं हुआ बट फिर भी यहां पर लकड़े पड़ी हुई है क्या है यहां पर ओके मुझे लगता है यहां से ही ट्रांसपोर्ट होती है लंबर मिल में लकड़ यह दो को यहां पर पेड़ काट कर रखे हुए है ओके ओके बट यहां से तो रास्ता खतम है हमें जाना है कलोकिंग के पास मुझे लगता है ये वाला रास्ते से हमें आना चाहिए था बट कोई बात नहीं हम अब आ चुके इतनी दूर तो बापस नहीं जाएंगे यहां से में इनके बीच में से जाना बड़ेगा डैमेज बहुत मिल जाएगा बस एकी दिक्कत है और खुश नहीं है डैमेज की में प्रोग्मींग İş अभी इसने नो का डैमेज ले लिया ऐसे ही निकलते है हमारा फुली ट्रक डैमेज हो जायगा बहुत जाएगा और पता नहीं निकल भी पाईगा यह ओके डैमेज मिल रहा है डैमेज मिल रहा है कि चल भाई धीरे धीरे निकल जा बस पस गया यार अभी लगाता हूं यहां पर विंच वैसे विंच तो यहां पर भर भर के हैं विंच मिल जाएगी इसली कि ओके डेमिज नहीं मिल रहा है भी जो कि इच्छी बात है बटे यावे फस बहुत खतरनाक तरीके से ज़रा है तो कि ओके इस बीच में है न यह स्टेम तो कैसे निकलेगा यह थोड़ा राइट को टान करता हूं इसको ओके नहीं हो रहा इस साइड में विंच लगा कि इसको टान करनकी कोशिश करता हूं हाँ अब ठीक है निकल गया निकल गया नहीं दुबारा फस गया एक्चुली वो टायर के नीचे भी स्टेम है न उसकी वैसे टायर हवा में हो रहे है अगर उनको ग्रिप नहीं मिलेगी तो वो कैसे निकलेंगे ओके फाइनली निकल गया बहुत सारा डैमिज लेके बट चलो भाई दुबारा बत मस्टो यार बहुत मिश्किल से निकाला है तुम्हे नीचे स्टेम मैं कोई तकड़ी तब ही ये इतना ज्यादा फसरा है यहां पर और विंच से भी नहीं निकल रहा अब तो ऐसा करता है को टान करने की कोशिश करता हूं शायद निकल जाए पल्टना मत पल्टना मत ओके नहीं पल्टा अभी राइट साइड को टान करने की कोशिश करता हूं या पता उस साइड से निकल जाए हां राइट साइड से निकल गया निकल जा निकल जा भाई प्लीज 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 निकल जा, यह देखो ना, आगे है स्टेम्प, यह स्टेम्प तोड़ नहीं सकता, कि थोड़ा बैक लेते हैं, अभी थोड़ा लेफ्ट को टान करके, फिर आगे से निकालने की कुशिश करते हैं, या फिर पीशे से इसको, इसके साथ कनेक्ट करके, अब दिखता हू हाँ निकल जा आगे कुछ है यार और ये बार-बार अंधेरा क्यों हो जाता है मिझे तो ये समझ में नहीं आता ऐसा करता हूं इसका इंजन बंद कर देता हूं और शिफ्ट होता है दूसरे ट्रक के अंदर ये इतनी जल्दी अंधेरा पता नहीं क्यों हो जाता है इस गेम के के अंदर कि अब ठीक है अब चलते दवारा अपने ट्रक के अंदर यह रहा अपने ट्रक इसको कर लेते हैं स्टार्ट और वीडियो देख लेता हूं यह बढ़ता है अब इसको दूसरी साइड पुश करना बढ़ेगा लेफ्ट साइड तो यहां पे बहुत सारी स्टैम है यहां भे भी तो टाइर के बीचों में भाई देखो कितनी बड़ी स्टैम फसी वई थी, उसकी वैश से भी तो दिक्कत हो रही हुई न, अभी इसको इसके साथ टैच करता हूँ, अब देखते निकलता है या नहीं, ओके फाइनली निकल गया, निकल गया, निकल गया, बहुत बढ़िया और क्या चाहिए मुझे तो लगा अभी रिकवर करना बढ़ेगा दोवारा और यह अब क्यों फसर है यहाँ पे जाड़िगा बढ़ी बढ़ी तो उनको यह तोड़ तोड़ के आगे बढ़ रहा है तो उसकी वेसे स्पीड थोड़ी कम होगी चलो तोड़ तो रहा है अभी अगर हम लोग अभी जीपन लेते न तो वो तो कभी भी नहीं निकलती यहां से तो अच्छा हो हमने यह ट्रक यूज़ कर लिया और यह क्या है यहां पे पहाड सा इसके उपर नहीं चड़ रहा है यह इसको रिवर्स लेता हूं और साइड से न अब देखता हूं निकाल के बस पल्टे ना यार बहुत मेनत लगी है बहुत मेनत ओके सुनली भगवान ने पल्टा नी ट्रक तो चलो जर्णी को दोबारा करते हैं स्टार्ट बट यह क्या है यह तो हम लोग वहीं पर पहुंचके ना यहां पर हमने पेशली बार शोड़ा त समझे रखता है नहीं वो यह वाली जगा थी तो हमें यह क्रिवर क्रॉस करनी पड़ेगी अभी दूसरी साइड जाना पड़ेगा किसी तरह से ऐसा गरता हूं वहां पर रिवर शोटी है तो उस साइड से क्रॉस कर लेता हूं यहां से तो बहुत तगड़ी जा रही है ओके तो क्रॉस करने की कोशिश करते हैं यह होगी क्रॉस मुझे लग भी रहा था यहां पर छोटी है रिवर बट उस साइड पता नहीं क्या होगा अभी देख लेते हैं कोई बात नी ओके गहरी थी यहां पर बट कोई बात नी कम पावरफुल नहीं अपना ट्रक बट में डैमेज का ध्यान रखना पड़ेगा आधा ट्रक डैमेज हो चुका है और आधा उने में इसे जाधा टाइम लगेगा नी जो रहता है यहां से एक नाला सा है इसमें से चलते हैं यह र कि यह था नहीं यह रास्ता यह रास्ता हमें पहले क्यों नहीं मिला कोई बात नहीं जो चीजब मिलगी कोई बात नहीं मिली तो सही यहां पर बहुत अच्छा रास्ता आ रहा था यार इसको फॉलो कर रहते तो हमें क्लॉक मिल जाती बट कोई बात नी मिल तोगी चाहे कोई भी रास्ता हो के पास कहां से जाओं में इसके यह ही से चलता हूँ पत्थर है आप थोड़े डैमिज ना मिले बस अब देखते हैं मैप में कितना पार्ट अनलोक होता है ओके फस गया अपना ट्रक विंच लगाते हैं चल भाई थोड़ा सागे हो जा ओके अनलोक होगी अब इसका इंजिन करते हैं बंद तो कि अपने मास फ्यूल कम है ओके पास में यहाँ पे C क्लास ट्रक खड़ा हुआ है जो कि लॉक्ड है C255 मुझे लगता है यह C255 वोई ट्रक है जसको हम घटिया बोल रहे थे पिछले पार्ट के अंदर बत यार हमें यह मैप अच्छी तरह से फुली अक्पलिट करना है रोड नहीं शोड़नी और क्या पता वहाँ से मुझे रिपेर पॉइंट बगरा मिल जाए उस ट्रक से है ना जिससे मैं रिपेर कर सकूँ इस ट्रक को और यह यहां पर पलटने वाला था मैंने ध्यान नहीं दिया अभी सारी मेनत खराब हो जाती यहां पर कितने बड़े बड़े टोहे हैं खड़े हैं और के सामने सही यह रास्ता यहीं पर खराब है थोड़ा और ट्रक के टायर्स देख रहे हैं कैसे मिट्टी से मड से भरे हुए है मेरे इसाब से 10-15 किल्लो की तो मड़ी लगी होंगी इनके साइड में यहां से अच्छा आरा है व्यू और के यहां से मुरने हमें लेव यह भी रास्ता है एक तरह का यह थोगी यहां से किस तरह से आ सकते हम लोग ओके ये रास्ता यहां पर शोई नहीं हो रहा इसकी वेसे हमें पता नहीं चला पहले कभी ओके अगर हमें क्लॉकिंग ढूंड दिये तो हमें उस साइड जाना पड़ेगा ठीक है बट पहले इस साइड जाके उस ट्रक को मिलके आते हैं उसे अनलॉक करके आते हैं देखते क्या दिक्कत है उसकी और वो किसी घर के पास खड़ा हुआ होगा मुझे लगता है ऐसा मुझे लगता है जाता ट्रक जो अनलॉक होते हैं वो घरों के पास होते हैं यहां से हमें मुड़ना है राइट क्लॉकिंग रवील करने के बाद हमें पता लगता है कि यहां तकाने का तो कोई और भी रास्ता था बहुत सारे रास्ते होते बट वो मिलते नहीं है तो कि हमें पता नहीं होता कि कहां कहां होता है मतलब मैप के कौन कौन से रास्ते होते है सब कुछ तो बलैक किया होता है इसके वैसे और वोर अपना ट्रक ये तो यार खाली पड़ा है या पे इसमें रिपेर पॉइट है ही नहीं और दूसरी बाद ये बहुत ज़्यादा घटिया ट्रक है इसको मैं कभी भी यूज नहीं करूँगा इस मैप के अंदर भूल के भी नहीं तो कि यार ये ट्रक बहुत गंदे तरिक्के से फसवाता है ये इस तरह से फसता है कि मतलब निकलता ही नहीं बाद में सारी जनम तो ऐसा करता हूँ इसमें थोड़ चेंज करके देखता हूँ कैसा है इसके अंदर जीरो डैमेज है और फ्यूल टैंक भी भरा हुआ है तो मैं सोच रहा हूँ इससे वास्टावर ना रिवील बगरा कर लूँ बट नहीं यार ये साथ छूड़ देता है ट्रक और पेर पॉइंट भी नहीं है इसके अंदर हाँ रपेर पॉइंट भी नहीं हाला कि इसके पीशे वील टंगा हुआ है बट वो किसी कामका नहीं वह वासे एक डेकोरेशन का पार्ट है ओके तो क्या किया जाए वो वाले ट्रक में फ्यूल कितना है फ्यूल के उपर डपेंड करेंगे अगर उसके अंदर 50% से कम हुआ ओके 50% ही है फ्यूल क्या किया जाए नहीं भाई हम लोग इसी ट्रक को यूज करेंगे तो कि यार इसके उपर ट्रस्ट है बहुत सारी क्लॉ यह पिसे वाले प्लस पॉइंट और दूसरी बात यार इसकी प्रफॉर्मस बहुत अच्छी है यह साथ नहीं शोड़ता ट्रक लास्ट तक तो यह सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है इसका वुवाला तो यार वैसे तो चलता रहता है बट जब साथ छोड़ना होता है न वो एकदम से छोड़ देता है और वो पलट भी जाता है यह पलटता नहीं है अके मार्क लगा देते हैं यह अपनी लास्ट क्लॉकिंग होने वाली है उसके बाद इस पार्ट को कर देंगे एंड और यह मैंने का मार्क लगा दिया यह सीधा रास्ता आएगा मुझे लगता है क्लॉकिंग के पास तो सीधा ही करेंगे मार्क और यहां पर कीचड कितना है ज को कैसे धसे हुए है फिर भी चल रहा है बस ये वाला रोड ना डिरेक्ट हमें क्लॉकिंग के पास ले जाए और कुछ नी चाहिए यार तो कि क्लॉकिंग रिवील करना बहुत ज़्यादा टफ होता है बहुत ज़्यादा कभी कभी तो ट्रक पल जाता है तो मुझे सारी की सारी वीडियो दुबारा रिकॉर्ड करनी पड़ती है वीडियो अच्छी नहीं बनती तो आप देख रहे हो एक घंटी की वीडियो दुबारा रिकॉर्ड करना वह भी बहुत बार एज इतनी जाए प्रोग्लम होती है यहां से लेफ्ट जा राइट लेफ्ट चुनूंगा मैं तो कि जो लेफ्ट है वो माक की तरफ जा रहा है बट अखल राइः मैपस के और नहीं यह प्रोग्लम मुझे लगता पिछला मैप खेल तो यह के अंदर तो बहुई हमें पता भी नहीं था कि जड़े वगारा भी कुछ होती है कि एस घेम के अंदर इसमें ही पता चला इसमें आपके नुजर अ बट इस से टफ होती है गेम टफ गेम अच्छी होती है उसे बोरिंग नहीं होती है कि एक सेकंड यहीं पर फस गया कि विंच लगाता हूं लास्ट वाउस्ट आवर है इसको रिवील कर दे भाई और खुश नहीं चाहिए मैं तुस्से उसके बाद हम किसी और ट्रक से मिशन वगारा कर लेंगे यहां से कहां जाना है ओके रोड मिल गी हमें में रोड मिल गी तो अच्छी बात है स्पेंट टायर्स के अंदर में रोड मिलना बट यह में रोड हमें ले जाएगी नहीं मुझे नहीं लगता ले जाएगी मुझे लगता यहां से हमें शॉटकट माना बड़ेगा थोड़ा स बोरी क्लॉकिंग बहुत बड़िया यार बहुत एजी मिल गी ये तो मुझे तो लगा पता नहीं कितनी जाद टफ होगी ये क्लॉकिंग और उसके बाद देखेंगे यार कि आखिर यहाँ पे है क्या कौन से रास्ते यहाँ पे कौन से सीक्रेट यहाँ पे दबे पड़े है सब कुछ देखेंगे अगले पार्ट के अंदर नहीं इस पार्ट के अंदर ही क्लॉकिंग तो भी रिवील करने वाले हैं न हम लोग ओके बस थोड़ा सा समय और यार ये ट्रक बहुत अच्छा है दिल आ गया इस पे ओके सारी क्लॉकिंग हो चुकी एर वील्ड बहुत बड़िया पार्ट बनाए अब देखते हैं मैप को ये है मैप और हमें डी क्लास ट्रक मिल गया तो मैं सूच रहूं इस पार्ट को अभी एंडर नहीं करूंगा अभी ये डी क्लास ट्रक को अलॉक करके आते हैं तो कि इससे हम लोग लंबर बगारा हमें डिलवर करनी पड़ेगी बाकी ट्रक की मतलब इतनी लेवल नहीं है उनका कि वो इतना भारी काम कर सके बट यहां तक मैं जाओंगा कैसे मैं सूच रहूं यहां से ना रीवर के अंदर से जाता हूं शॉटकट हो जाएगा और वीडियो विजा लंबी नहीं बनेगी तो चलो बिना देरी के स्टार्ट करते हैं अपनी जर्णी डी क्लास ट्रक को अनलॉक करने की बट यहां पर एक सेकंड एक सेकंड यह गहरी होगी हाँ मैंने सही सूचा था और यह ट्रक खतम होने वाला है और बीच बीच में तो रुख भी राया इसका इंजन ओके यह 90 परसेंट ट्रक 80 परसेंट यह डैमेज डैप फुल ली तो वोरा ट्रक पता नहीं हम लोग पहुँच पाएंगे या नहीं मैं ऐसे करता हूँ विंच लगा लेता हूँ यहां पर तो कि यह बस विंच जो है न वो इंजन को किसी तरह से बाहर निकाल दे ओके इतनी फॉस्ट गेर में लगा देते हैं तो कि यार मैं नहीं चाहता कि यह डैडड हो जाए वोर अपना डी क्लास ट्रक यार मैं यही चाहता था कि एक अधा ट्रक मिल जाए और देख रहे हो परफॉर्मेंस के ओपर कितना फर्क आ गया परके यहीं से नहीं निकल रहा जब जब थोड़ा थोड़ा आ रहा है मतलब फरक ये बंद होना चाहता है इंजन और धुमा देख रहे हो कितना निकल रहा है जोड़ा मुखी इसने अपना काम कर दिया अच्छी तरह से ये होगे अपना D-Class ट्रक अनलॉक और ये वाला ट्रक जो D-Class अभी अनलॉक किया 8x8 ये वन ये बहुत है साइज में तो फस जाते हैं यार मैप के अंदर पतली रास्तों में तो ये इसका बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है और इससे हम लोग लंबर बगारा हमें ट्रांस्पोर्ट करनी पड़ेगी तो यार बाकी ट्रक तो खत्म ही है और हो सके तो गले पार्ट के इस वाले ट्रक से हम लोग अटैच करके देख लेंगे कि इससे लंबा ट्रेलर बगारा इसके अंदर अटैच होता है या अगर तो अटैच हुआ तो कोशिश करेंगे कि इसी से हम लेके जाए ये तो मैं सोच रहा हूँ यार जो ब्यू ट्रक है जिसका हमने पिछले प्रूड के लिए तो ठीक ठाक है ट्रक बस में प्रॉब्लिम क्या कि ट्रेलर बहुत लंबा है तो बाकी देखा जाएगा अगले पार्ट के अंदर तो आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आयोगा अगर पसंद आयो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना इस चैनल को और कोई भी सजेशन हो जाका फिर कोई क्वेशन हो तो कमेट बॉक्स खुला है वाँ पर टाइप कर देना आशा करता हूं अब वह तो बूल दिया ना थैंक्स वर वाचिंग वीडियो को एंट करते हैं नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं